So hello friends, welcome back to in this video. So आज के इस वीडियो में हम geography के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि है जनजातियाँ, ठीक है। तो यहाँ से हर एक एग्जाम जाते हैं, फिर चाहे वो बीपीएससी हो यानी कि बिहार का जो स्टेट लेवल का एग्ज़ाम होता है, फिर वो आईएएस हो या फिर एसएससी हो या फिर यूपीपीएससी हो, हर एक एग्ज़ाम में यहाँ से फ्रेंड्स क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जितने भी बड़े बड़े एग्ज़ाम हैं या फिर छोटे एग्ज़ाम हैं सब में, ठीक है। जेपीएससी एंड एमपीपीएससी सब में इस टाइप के क्वेश्चन, मतलब जनजातियाँ से क्वेश्चन पूछी जाती हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। एंड अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस पर आपको geography, polity, history, current affair and इससे रिलेटेड क्वेश्चन मिलती हैं, ठीक है। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, कह रहा है कि गारो जनजाति है। गारो बहुत ही इंपॉर्टेंट जनजाति है, आपको पता होना चाहिए। यहाँ से फ्रेंड्स ये क्वेश्चन तो 100% आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। असम की है, मणिपुर की है, मिजोरम की है या फिर मेघालय की है। तो देखो फ्रेंड्स, गारो, खासो एंड जैंतिया ये पहाड़ियाँ होती हैं, ठीक है, जो कि नॉर्थ इंडिया में है, मान मतलब कि north east India, sorry friends north नहीं होगा, नॉर्थ ईस्ट इंडिया होगा, ठीक है। वहाँ पर गारो जैंतिया होती हैं, ठीक है, गारो खासी एंड, ठीक है ना, जैंतिया की पहाड़ियाँ। तो ये है मेघालय में, इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो मेघालय में गारो जनजातियां हैं जो कि ईस्ट इंडिया में हैं, यानी कि नॉर्थ ईस्ट आप बोल सकते हो, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड है कि बोडो निवासी हैं गारो पहाड़ी के, संथाल परगना के या फिर अमेजन बेसिन के या फिर मध्य प्रदेश के। बीपीएससी 1999 में पूछा गया क्वेश्चन है। बोडो एक जनजाति है जो कहाँ की निवासी है, फटाफट से आप लोग बता दीजिएगा। तो देखो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें बोडो की ना, तो ये है गारो पहाड़ियाँ। अभी मैंने बताया ना कि जो ये गारो है ये पहाड़ी का भी नाम है एंड गारो जनजाति का भी नाम है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। गारो, खासो एंड जैंतिया जो कि नॉर्थ मतलब ईस्ट इंडिया में पड़ती हैं, ठीक है, भारत के पूर्वी हिस्से में, जिसे फ्रेंड्स सेवन सिस्टर बोला जाता है भारत के पूर्वी हिस्से को, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड कह रहा है कि गद्दी लोक निवासी हैं, यानी फ्रेंड्स इसका होगा गड्डी, ठीक है, ये जनजाति होती है मध्य प्रदेश की, हिमाचल प्रदेश की या फिर अरुणाचल प्रदेश की या फिर मेघालय की, ठीक है। तो फटाफट से इसका आंसर बताइएगा। बीपीएससी 2001 में पूछा गया क्वेश्चन है एंड आज के जितने भी क्वेश्चन है किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं, ठीक है। तो ये है हिमाचल प्रदेश की जनजाति गड्डी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ कह रहा है कि निम्नलिखित स्थानों में से कहाँ सो सोमपेन जनजाति पाई जाती है। आईएएस 2009 में पूछा गया क्वेश्चन है। नीलगिरी पहाड़ियाँ या फिर निकोबार द्वीप समूह या फिर स्पीति घाट या फिर लक्षद्वीप समूह। फटाफट से बताइएगा कि इसका राइट आंसर क्या होने वाला है। सोमपेन ये फ्रेंड्स अगर, अगर आप यहाँ से रिलेट कर पाओगे तो ये निकोबार द्वीप समूह में पाया जाता है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह द्वीप समूह कहाँ पर है, तो हिंद महासागर में है, ठीक है।
या फिर हाँ हिंद महासागर में ही है फ्रेंड्स, ठीक है ना। अंडमान निकोबार द्वीप समूह भारत के दक्षिण में है। एंड सबसे दक्षिणतम बिंदु भारत का क्या है? तो इंदिरा पॉइंट है, जो कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह में ही है, ठीक है। चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि सहारिया जनजाति मुख्यतः निवास करती हैं। मुख्यतः यहाँ पर एक वर्ड यूज कर दिया है, यानी कि और भी स्टेट में निवास करती हैं, लेकिन मुख्यतः यहाँ पर कहाँ पर, यानी कि सबसे ज़्यादा मात्रा में किस राज्य में हैं? छत्तीसगढ़ में, झारखंड में, राजस्थान में या फिर बिहार में। तो देखो फ्रेंड्स, बीपीएससी 2018 में पूछा गया क्वेश्चन, यानी कि एकदम लेटेस्ट क्वेश्चन है। सहारिया जनजाति जो कि राजस्थान में ज़्यादातर निवास करती हैं, ठीक है। आई होप आप समझ गए होंगे। अब friends most important question, Bhil जनजाति, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन इस तरीके से भी आ सकता है कि सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है, या फिर कुछ इस टाइप के करके, ठीक है, या फिर second largest tribal in india, कुछ इस तरीके से। फर्स्ट है असम, सेकंड झारखंड, थर्ड है पश्चिम बंगाल एंड फोर्थ है महाराष्ट्र। तो फटाफट से बताइएगा कि जो भील है वो कहाँ की जनजाति है। बीपीएससी 2008 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो ये फ्रेंड्स महाराष्ट्र की जनजाति है भील, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट जनजाति है, आपको याद होनी चाहिए। और एक चीज़, ये बीए में भी पूछा जाता है, बीए फ्रेंड्स फर्स्ट ईयर में पूछा जाता है। आप किसी भी यूनिवर्सिटी से बीए कर रहे हो उसमें फ्रेंड्स ये टॉपिक आता है एंड लगभग 8 से 10 नंबर का ये टॉपिक शायद से होता है, ठीक है। मतलब फ्रेंड्स 8 से 10 नंबर इट्स मीन कि 3 से 4 क्वेश्चन यहाँ से फिक्स ही होते हैं tribal से, 3 से 4 क्वेश्चन तो पूछे ही पूछे जाते हैं। भारत की निम्नलिखित जनजातियों में से कौन बहुपतित्व की प्रथा मानती है? गोंड, नागा, जौनसरी या फिर जौनसारी या फिर टोडा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स कूट दिया गया, कूट इट्स मीन कि यहाँ इस ऑप्शन में से यानी कि 4 में से कौन कौन से सही हैं आपको बताने हैं, ठीक है। तो देखो अगर हम बात करें फ्रेंड्स गोंड की तो ये बहुपतित्व तो नहीं मानते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें नागा की तो ये भी नहीं मानते हैं, ये केवल टोडा और जौनसारी मानते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number third and fourth. UPPSC 2009 में पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट कह रहा है कि भारत की सर्वाधिक बड़ी जनजाति है भील, गोंड, संथाल या फिर थारू। यूपीपीएससी 2009 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो ये फ्रेंड्स गोंड, ठीक है, गोंड सबसे बड़ी जनजाति है। अच्छा, इसके पहले क्या मैंने क्वेश्चन कराया है गोंड से? गोंड से क्वेश्चन कराया है या फिर नहीं कराया है फ्रेंड्स? नहीं कराया। गारो से कराया है, भील से कराया है, तो ठीक है, कोई बात नहीं, अभी आगे शायद से क्वेश्चन मिल जाएगा। तो आपको पता होना चाहिए कि जो गोंड है वो भारत की सबसे अधिक जनसंख्या वाली जनजाति है। चलिए, बिरहोर का शाब्दिक अर्थ है जंगल का आदमी, प्राकृत प्रेमी आदमी या फिर पवित्र आदमी या फिर आम आदमी। तो फटाफट से बताइएगा कि बिरहोर का मतलब क्या है। जेपीएससी यानी कि झारखंड का जो स्टेट लेवल का एग्जाम होता है उसमें 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है।
तो इसका मतलब होता है जंगल का आदमी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि धूम धूमकुरिया किस जनजाति की सामाजिक संस्था है? उरांव, कुछुक, कुडुख या फिर मुंडा या फिर संथाल। जेपीएससी, जेपीपीएससी 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है, फटाफट से बताइएगा कि धूमकुरिया किस जनजाति की सामाजिक संस्था है? तो ये फ्रेंड्स ओरांव, ठीक है। सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है तो प्लीज़ अच्छे से देख लेना, खासकर अगर आप एसएससी जीडी या फिर यूपीएसआई का एग्जाम दे रहे हो या फिर किसी भी यूनिवर्सिटी का एंट्रेंस एग्जाम दे रहे हो, बीए या फिर बीएससी किसी भी अंडर ग्रेजुएट या फिर पोस्ट ग्रेजुएट का, तो उसमें पूछे जा सकते हैं ये क्वेश्चन। निम्नलिखित राज्यों में से किसमें अधिसूचित जनजाति नहीं पाई जाती है? केरल, हरियाणा, जम्मू कश्मीर, गोवा। तो फटाफट से बताइएगा कि किसमें फ्रेंड्स जनजाति ही नहीं पाई जाती है। तो देखो अकेला शायद से है या फिर और भी होंगे, मुझे नहीं अभी कंफर्म है। तो हरियाणा एक ऐसा राज्य है जहां पर फ्रेंड्स अनुसूचित जनजाति ही नहीं पाई जाती है। यूपीपीएससी 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट कह रहा है कि निम्नलिखित जनजातियों में से कौन सी केरल में पाई जाती है? चेंचू, लेप्चा, डाफला या फिर डाफर। तो फटाफट से बताइएगा कि कौन सी ऐसी जनजाति है जो कि केरल में पाई जाती है। तो देखो फ्रेंड्स ये पाई जाती है चेंचू, ठीक है। तो चेंचू जनजाति जो है वो केरल में पाई जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, एक और चीज़, अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो प्लीज़ आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आंसर के साथ आपको पीडीएफ मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का नाम है Improve Study Math 2, जैसे ही आप उसे ज्वाइन करोगे आपको पीडीएफ अवेलेबल हो जाएगी, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित में से किस राज्य में जनजातीय समुदाय की पहचान नहीं की गई है? महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, हरियाणा या फिर कर्नाटक। तो अभी मैंने बताया कि किस स्टेट में फ्रेंड्स जनजाति नहीं है, हरियाणा में, तो हरियाणा इसका राइट आंसर हो जाएगा बीपीएससी 2014। देखो यूपीपीएससी में पूछा गया 2013 में एंड सेम क्वेश्चन पूछ लिया गया बीपीएससी 2014 में, ठीक है। अभी थारू जनजाति पाई जाती है तराई प्रदेश में, आरावली की पहाड़ियों में या फिर छोटा नागपुर के पठार में या फिर पश्चिमी घाट में। एसएससी 2014 में पूछा गया क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन इस बार भी रिपीट हो सकते हैं। तो देखो ये पूछा जाता है फ्रेंड, मतलब ये फ्रेंड्स पाई जाती है तराई प्रदेश में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करा कि निम्नलिखित में से कौन सा जनजाति समूह मणिपुर में पाया जाता है? भील, गोंड, खोंड है ये फ्रेंड्स, कुफ, कुकी या फिर मुंडा। तो एसएससी 2014 में पूछा गया क्वेश्चन है, फटाफट से बताइएगा। तो देखो फ्रेंड्स अगर हम बात करें मणिपुर में तो यह पाया जाता है कुकी, ठीक है, 2014 में पूछा गया क्वेश्चन है एसएससी का। एंड ये एकदम लेटेस्ट क्वेश्चन बोल सकते हो एसएससी 2017 का कि अहोम जनजाति भारत के किस राज्य में से संबंधित है? अहोम जनजाति असम से, आंध्र प्रदेश से, मध्य प्रदेश से या फिर झारखंड से। ये फ्रेंड्स आ इससे रिलेट कर दो अहोम, ठीक है, तो अहोम असम, ठीक है, आ से स्टार्ट एंड एम से खत्म, आ से स्टार्ट एंड एम से खत्म, ठीक है। तो अहोम असम ये ऐसे आप याद रख सकते हो। तो अहोम कहाँ की जनजाति है? असम की है, ठीक है। नाच गाकर अपनी जीविका कमाने वाली दक्षिणी राजस्थान की जनजाति कौन सी है? गरासिया, मूर, माया या फिर खासी। एसएससी 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है। फटाफट से बताइएगा फ्रेंड्स कि नाच गाकर अपनी जीविका कमाने वाली दक्षिणी राजस्थान की जनजाति कौन सी है? तो यह है गरासिया, ठीक है। भील जनजाति भारत में सर्वाधिक कहाँ पाई जाती है? एमपीपीएससी 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है। एंड देखो फ्रेंड्स मध्य प्रदेश में पूछा गया क्वेश्चन है एंड मध्य प्रदेश से इसका राइट आंसर होगा। तो भील जनजाति जो है वो सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश में ही पाई जाती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति नीलगिरी पहाड़ियों से संबंधित है? मारिया, असुर, बदगा या फिर सहारिया। तो ये फ्रेंड्स अगर हम बात करें फ्रेंड्स क्या नीलगिरी पहाड़ियों से संबंधित, तो नीलगिरी पहाड़ियों से संबंधित है बदगा जनजाति। यूपीपीएससी 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है एंड नेक्स्ट क्वेश्चन भी यूपीपीएससी में पूछा गया है। उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति निम्नलिखित में से कौन सी है? थारू है, बुक्सा है, खरवार है या फिर वन रावत है। तो फटाफट से बताइएगा कि उत्तर प्रदेश की जो सबसे अधिक जनसंख्या वाली जनजाति है वो कौन सी है? तो वो है थारू, ठीक है। तो बस फिलहाल वीडियो में रखते हैं इतना ही। आगे फ्रेंड्स आपके पास कुछ और क्वेश्चंस हैं तो ये मैं नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करूंगा। तो बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद। अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है।